पटना में प्रस्तावित तीन पांच सतारा होटेल के लिए टेंडर निकालने की प्रक्रिया शुरू हो गई है लीज और टेंडर की शर्टों के निर्धारन के लिए मुख्य सचीव की अध्यक्षता वाली पांच सदस्य समिती फैसला लेगी इस समिती में राजस्व इवं भूमी सुधार विभाग, वित विभाग, उद्योग विभाग, नगर विकास इवं आवास भाग और परिटन विभाग के प्रदान सचीव या अपर मुख्य सचीव स्तर की अधिकारी सदस्य है उमीद है कि फरवरी के प्रथम सप्ता में टेंजेंट निकाल दिया जाएगा, इसमें बड़े होटल समू के तवज्जो दिया जाएगा तो वहीं आपको बता देगे कि राजसरकार वो 45 साल की लीज पर पब्लिक प्राइवेट पार्टनर्शिप PPP मोड के ज़रिये इनका निर्मान कराएगी निर्मान कारे के लिए तीन साल का समय दिया जाएगा, इन तीनों 5 सतार होटल में 1075 कमरे होंगे राज में आने वाले देशी विदेशी परेटकों की बढ़ती संख्या को देखते हुए वो 5 सतार होटल निर्मान करवानी का निर्णैल लिया है फिलाल बिहार में एक भी 5 सतार होटल नहीं है, उमीद है कि 2026 तक पटना को अपना पहला 5 सतार होटल मिल जाएगा नहीं होटल खुलने से प्रतियक शुरू करीब 1500 लोगों को रोजगार मिलेंगे तो वहीं आपको बता दें कि गांधी मैदान के पास बांकीपोर सरकारी बस पड़ाव की जमीन पर 22 मंजिला 5 सतार होटल बनेगा यह एक तरह से ग्रीन बिल्डिंग होगी इस होटल को फ्लोर एरिया रेशियो यानी FRA 6 स्वकृत किया गया है यहां करीब 3.5 एकड जमीन है इस होटल में 500 कमरे होंगे इसमें 160, 100 स्टार्ट स्टैंडर्ड और डियूलक्स रूम होंगे 22 फैमिली डियूलक्स रूम, 5 ब्राइडल स्वीट, 10 एक्जेक्यूटिव स्वीट, 4 प्रेसिदेंशल स्वीट, 4 रेसिदेंस स्वीट, 5 बैंक्वेट हॉल, 5 रेस्ट्रों आधी शामिल होंगे गानी मैदान के आसपास बड़ी संख्या में सरकारी कारेलय वा महत्वपूर्ण इमारतों के कारण यहां 5 सतारा होटल की जरूरत महसूस की जा रही थी तो वहीं आपको बता दे कि वीरचंद पटेल पत स्तित सुल्तान पैलेस में अभी बिहार राजिपत परिवहन निगम का कारेलय चल रहा है इससे तोड़कर नया 12 मंजला 5 सतारा होटल बनाया जाएगा इस परिसर में करीब 4 दशमलू आटेकर जमीन पर बनने वाले होटल में करीब 400 कमरे होगे इन में 300 डबल बेड्रूम, 40 सिंगल बेड्रूम, 20 वी आईपी स्वीट, 4 प्रेसिदेंशल स्वीट, 2 कॉन्फेंस हॉल, बैंकिट वर रिस्टरों आधी का निर्मान किया जाएगा सुल्तान पैलेस का निर्मान 1926 से 28 के बीच किया गया था भुकम्पया खराब मौसम के कारण इसके धरश्याही होने की आशंका के कारण नया निर्मान किये जाने की योजनाब बनाई गई है तो वहीं आपको बता दे कि आयकर गुलंबर के पास बने होटल पाटली पुतर अशोक को तोड़ कर वहां 12 मंजिला नया पांच सतारा होटल बनाया जाएगा इस पुराने होटल का निर्मान 1976 में किया गया था पहले ये होटल परेटन मंतराले की अधीन था जिसे कुछ वर्ष पूर्व राजो सरकार ने अपने नियंतरण में ले लिया है करीब डेड एकर शेतर में बनने वाले नए पांच सतारा होटल में 175 कमरे होगे इनमें 15 से 20 सिंगल बेडरूम, 140 से 106 डबल बेडरूम, 15 वी आईपी स्वीट, चाल प्रिसिदेंचल स्वीट के साथ कॉन्टरेंस हौल, एक्जिबिशन सब बिजनस सेंटर, फाइन डाइन रेस्टरॉं, स्पा, आधी की सुविधा होगी तो फिलाल आज की वीडियो में बस इतना ही बने रही है हमारे साथ, देखते रही है लाइप सिटीज, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, फेस्बू पेज को लाइक करें, हमें ट्विटर पर भी फॉलो करें, वीडियो देखने के लिए आपका गन्यवाद